हमने बांस को लेकर के, आपको हैरानी होगी, बाम्बू, बांस को लेकर भी एक महत्वपूर्ण फैसला किया है। बांस ये पेड़ है या ग्रास है, इसको लेकर के हमारे देश में दो अलग अलग कानून थे। एक कानून कहता था बाम्बू ग्रास है, एक कानून कहता था कि बाम्बू ट्री है। किसी को जेल में डालना है तो ट्री वाला कानून, और किसी से पैसे कमाना है तो ग्रास वाला कानून। अब सरकार ने तय कर दिया है कि जंगलों से बाहर जो बांस उगता है, ये ना आदिवासी भी अगर अपने खेत में उगाता है, उसे पेड़ नहीं माना जाएगा, ट्री नहीं माना जाएगा। आप हैरान होंगे जी, अगरबत्ती बनाने के लिए हम बाम्बू इंपोर्ट करते हैं, दियासली के लिए हम बाम्बू इंपोर्ट करते हैं, पतंग पतंग बनाने के लिए बाम्बू इंपोर्ट करते हैं, जबकि देश में बाम्बू है, लेकिन क्योंकि वो ट्री है, जेल जाना पड़ेगा। इस फैसले से उन लाखों छोटे उद्यमों का फायदा होगा जो बांस पर आधारित उद्योग से जुड़े हुए पेपर मिल तक। साथ।